नमो नमः छात्रों, स्वागत है आपका Step Up Academy में गीतांजलि अंधेरिया के साथ। सुभाषितानि, सुंदर वचन। क्या होते हैं सुंदर वचन, किन्हें कहते हैं आप सुंदर वचन? जो आप मिठास भरे शब्दों में बोलते हैं वो है सुंदर वचन। आप अपनी नैतिकता से पूर्ण बोलते हैं वो है सुंदर वचन। आप विनम्रता से पूर्ण बोलते हैं वो है सुंदर वचन। सारे मैनर्सफुल जो आपके शब्द आपके मुंह से निकलते हैं वो है सुंदर वचन। इन सभी को मिलाकर ही बन जाते हैं सुंदर वचन। और सुंदर वचनों को ही बोला गया है यहाँ पर सुभाषितानि। सु, सुपुत्र में, पुत्र में सु लग गया तो हो गया सुपुत्र, अच्छा पुत्र। उसका अपोजिट आपने कर दिया कुपुत्र तो हो गया बुरा पुत्र। सुवाणी, अच्छी वाणी। सुयोग, अच्छा योग। जहां पर भी सु शब्द लग जाता है वो हो जाता है अच्छा। तो यहाँ पर भास धातु से बना है सुभाषितानि अर्थात सुंदर वचन। तो आज जो पढ़ने वाले हैं हम कक्षा दसवीं शेमुषी का प्रथमा, यहाँ पर सॉरी पंचमा पाठ है और प्रथमा पाठ है, यहाँ पर पाठ एक है, प्रथम पाठ है ये, क्योंकि कुछ ही श्लोक यहाँ पर हम पढ़ेंगे और फिर हम पढ़ेंगे अगले पार्ट में। तो यहाँ पर देखिएगा पंचमा पाठ है और ये सुभाषितानि, ये सुंदर वचनों की बात की गई। जी, ग्लोब दिख रहा है, क्यों दिख रहा है? संपूर्ण दुनिया को ही सुंदर वचनों की आवश्यकता है। हमें सुंदर वचन केवल आस पड़ोस आपसी लोगों से नहीं बोलना है। और आप कहोगे कि हम आपस में कौन बोलता, हम भाई बहन तो बहुत झगड़ते हैं, भाई उनसे भी कभी प्यारे वचन बोल लिया करो, है ना। हो सकता वो आपका काम कर जाए और आपके काम भी पूरे हो जाएं। तो चाहे आप यहाँ इंग्लिश में पढ़िए, लिटरेचर पढ़िए, कहीं भी पढ़िए, सुंदर वचनों की आवश्यकता तो पड़ती ही है और होनी ही चाहिए। कई बार हमारे कार्य इसी कारण होते हैं। तो पाठ ये कहाँ से आया है, किससे संकलित है, ये श्लोक यहाँ पर दिया गया है। प्रस्तुता पाठा, प्रस्तुत पाठ विविध ग्रंथात, विभिन्न ग्रंथों से संकलिता नाम, संकलित हैं। दस सुभाषिता नाम, दस सुभाषितानि अलग अलग ग्रंथों से संकलित हैं। यहाँ पर संग्रह है Sanskrit साहित्य, Sanskrit साहित्य में सार्वभौमिकम सत्यम, सार्वभौमिक सत्य मतलब पूर्णता जो सत्य है, प्रकाशितुम, उसको प्रकाशित करने के लिए अर्थ गांभीर्यता, अर्थ की गहनता, अर्थ की गंभीरता, अर्थ की गहराई, पद्यमयी प्रेरणात्मिका रचना सुभाषितानि कथ्यते। जहां पर आपको सार्वभौमिक सत्य को प्रकाशित करने के लिए जो अर्थ की गंभीरता को लिए हुए है, ऐसे प्रेरणादायी सुभाषितानि, यहाँ पर उनको सुभाषितानि कहा गया है, जो सत्य हैं, सत्य पर आधारित है, हमें प्रेरणा देने वाली है, वो है सुभाषितानि। अयम पाठांशा, इस पाठ का अंश, इस पाठ के अंश में हम कह सकते हैं परिश्रमस्य महत्वम, परिश्रम का महत्व है। क्रोधस्य दुष्प्रभावः, क्रोध के दुष्प्रभाव हैं, बुरे प्रभाव हैं कि क्रोध करने से कौन कौन से परिणाम, बुरे परिणाम हो सकते हैं। सामाजिक महत्वम, समाज का महत्व। सर्वेषां वस्तूनाम उपादेयता, सभी वस्तुएं उपादेय होती हैं, जितनी वस्तुएं संसार के अंदर हैं उन सभी वस्तुओं का संसार में आना कोई ना कोई अर्थ लेकर ही आया है।
बुद्धि वैशिष्ट्यम, बुद्धि की विशेषता इत्यादि नाम विषयान प्रकाशितम, ऐसे आदि विषय यहाँ पर प्रकाशित किए गए हैं। तो इन सभी विषयों के बारे में हम यहाँ पर श्लोक के माध्यम से, सुभाषितानि के माध्यम से समझेंगे। अब आता है हमारा, इसका हिंदी अर्थ देख लेते हैं। प्रस्तुत पाठ विभिन्न ग्रंथों से संकलित दस लोकोक्तियों से या दस श्लोकों का संग्रह है। संस्कृत साहित्य में लोकोक्तियां एक पद्य पर आधारित प्रत्येक रचना जिसमें अर्थ की गंभीरता के साथ सार्वभौमिक सत्य प्रकट होता है। इस ग्रंथ में परिश्रम का परिश्रम का महत्व है, क्रोध के दुष्प्रभाव हैं, सामाजिक महत्व है, सभी वस्तुओं की उपयोगिता उपयोगिता है, बुद्धि के लक्षण है, जैसे विषयों पर यहाँ पर प्रकाश डाला गया है। अब चलते हैं हम इसके प्रथम श्लोक की तरफ। आलस्यम ही मनुष्याणाम शरीरस्थो महान रिपु, न अस्ति उद्यम समो बंधु कृत्वा यम न अवसिदति। अब यहाँ पर आलस्यम ही मनुष्याणाम, आलस्य, अब यहाँ पर हम अन्वय से लेते हैं। अब एक बात मैं आपको बता दूं, ये कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों के लिए अन्वय याद रखना ही है। अब आप कहेंगे कि मैम अन्वय हम कैसे याद रखेंगे, ये तो हमारे शब्द हमारे लिए बड़े हो जाते हैं, इतने श्लोक है, हमारे श्लोक का अन्वय कैसे याद रखेंगे। तो घबराना नहीं है, अन्वय आपको याद रखना है, लेकिन कैसे। एक और मैं आपको बात बता दूं, कक्षा दसवीं के प्रश्न पत्र में जो अन्वय आता है वो आपको आता है खाली स्थान के आधार पर, और उसके लिए आपको ऑप्शन दिए होते हैं, नीचे आपको विकल्प दिए होते हैं। उन जैसे मान लो यहाँ पर उन्होंने दे दिया तो शरीरस्था को गायब कर दिया, कृत्वा को गायब कर दिया, अवसिदति गायब हो गया, उद्यम हो गया, ही को कर दिया, और इन सभी को उठाकर एक बॉक्स में यहाँ पर रख दिया। तो आप बताइए कि जब आप इनकी तैयारी कर लेंगे, ठीक है, आपको नहीं अन्वय याद हुआ, पर आपको अन्वय आया है और नीचे वो दिए हुए हैं, और आपको उन शब्दों के भी अर्थ मालूम है, और यहाँ पर जो बीच बीच में जो दिए हुए उनके भी अर्थ मालूम है, इतना तो आप कर ही पाएंगे ना। तो इतना करके इतनी आसानी से आप खाली स्थानों को भर देते हैं। अभी आपकी प्रारंभ है, आपको लगता है कि नहीं बोर्ड आएगा फिर ये भी आएगा तो हम कैसे करेंगे, नहीं, मैं आपको डराना नहीं चाहती, लेकिन आपको इन बातों से अनभिज्ञ भी नहीं रखना चाहती, इन बातों से कहीं मैं आपको छूटना छोड़ना भी नहीं चाहती कि इनको आपको पता ही ना हो और आप पढ़ते चले जाए अंधाधुंध। तो ये भी नहीं कहूँगी कि बहुत अधिक रट लो, रटते रटते परेशान हो जाओ, नहीं, परेशान नहीं होना है, क्योंकि ऑप्शन आता है तो आप आरा, आराम से भर पाएंगे। तो मैं आपको क्लास टेंथ में क्या क्या एग्जाम में कब कब कैसा आता है ये पढ़ाने के दौरान ही बताती जाऊंगी। तो ही मनुष्याणाम शरीरस्था महान शत्रु आलस्यम, मतलब मनुष्याणाम ये राम नाम शाम आता है, ये षष्ठी का बहुवचन होता है, और षष्ठी विभक्ति का जो कारक चिन्ह है वो है का की के रारी रे। तो मनुष्यों के शरीरस्था, स्था मतलब स्थित, शरीर में स्थित महान शत्रु, एक बड़ा शत्रु है आलस्य। यदि आपको आलस आता है तो आपको किसी और की आवश्यकता नहीं है, यदि कोई कह दे नहीं ये काम मत करो, हमारे अंदर पहले से एक आलस, एक शत्रु मौजूद है। जब हम चेयर पर बैठ जाते तो फिर वो कहता है उठो ही मत, कुछ करो ही मत, और हम कहते थे आज कुछ काम करने का मन नहीं है, आज सारा दिन ऐसे ही निकाल दिया, हमने कुछ किया ही नहीं। आपने अपने अंदर आलस भर लिया तो वो आलस आपको उठने ही नहीं दे रहा, काम करने ही नहीं दे रहा। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, तो आलस को आपने घर कर लिया है।
उद्यम समः बंधु न अस्ति यम कृत्वा मानवा न अवसीदति। जो उद्यम, जो परिश्रम करने वाले मनुष्य होते हैं उनके लिए दुख प्राप्त नहीं होता। जो परिश्रम करते हैं, जो परिश्रम से कार्यों को करते हैं, वो अवसीदति, वो दुख को प्राप्त नहीं करते हैं। और जो परिश्रम जिनके अंदर होता है वो, वो दुखी होते हैं क्योंकि उनके कार्य पूर्ण नहीं होते हैं। अब यहाँ देखिए, मनुष्यों के शरीर में रहने वाला या स्थित आलस्य ही सबसे बड़ा शत्रु है। परिश्रम के समान कोई मित्र नहीं, उसको करके कभी दुखी नहीं होता। मतलब परिश्रम यदि आपने किया है तो बंधु, तो परिश्रम को अपने साथ रखने वाला व्यक्ति कभी भी दुख प्राप्त नहीं कर पाता, वो कभी भी दुखी नहीं होता है। अब इससे संबंधित देखते हैं शब्दार्थ। तो रिपु का अर्थ होता है शत्रु, ना अस्ति उद्यम समो, इसको हम तोड़ देंगे, ये संधि वाला शब्द है, ये तीन शब्दों से मिलकर यहाँ बना है, ना अस्त्योद्यम समो। तो यहाँ से हम लेते हैं तो ये हो जाता है हमारा आ, ना हो गया और यहाँ से बड़ा आता तो इसको अस्ति, तो ये हो गया ना और अस्ति। साथ ही उद्यम समो, तो यहाँ पर उद्यम और समो, तो ना अस्ति उद्यम समो, नहीं है, नास्ति मतलब नहीं है, परिश्रम के समान दुखी होता है, मतलब जो ये नहीं करता है वो परिश्रम के समान, मतलब ऐसा कोई बंधु नहीं है परिश्रम के समान, और जो अवशिदति मतलब दुखी होता है, तो ना लग जाता है तो मतलब दुखी नहीं होता। ये तो आपने शब्द उसमें अर्थ में देख लिया है, ये तो केवल आपके शब्दार्थ है जो अलग अलग आए हैं, इनको जोड़ने की कोशिश ऐसे मत करना, जब पूरा अर्थ लगाएंगे तब, नहीं तो आप यहाँ से करोगे तो आपका अर्थ गलत हो जाएगा। अगले की तरफ चलते श्लोक है, गुण गुणम वेत्ति न वेत्ति निर्गुणो, बलि बलम वेत्ति न वेत्ति निर्बलः, पिको वसंतस्य गुणम न वायसः, करी च सिंहस्य बलम न मूसकः। तो गुणम गुणम वेत्ति न वेत्ति निर्गुणो, जो गुण है वो गुणवान जानते हैं, न वेत्ति निर्गुणो, वेत्ति मतलब यहाँ जानने के लिए है, जो निर्गुणी है वो नहीं जानते गुणों का क्या महत्व होता है, क्योंकि जिसके पास गुण ही ना हो, जिसके पास अच्छा बोलना, अच्छा सुनना या अच्छा समझना ही ना हो, वो अच्छा बोलना, सुनना, समझना, किसी के साथ कैसा व्यवहार करना, ये क्या समझेगा। तो गुण जो होते हैं वो गुणवान ही जानता है, निर्गुणी उसका महत्व नहीं समझ सकता। बलि बलम वेत्ति, जो बलवान होता है वही बल का महत्व सम, समझता है कि आखिर बलवान होना क्या होता है। न वेत्ति निर्बला, जो निर्बल है, जिसके पास बल नहीं है, शक्ति नहीं है, वो क्या समझेगा कि क्या बल का क्या महत्व है। पिको बसंत से गुणम न वायसा, पिक मतलब कोयल, कोयल जो बसंत का गुण जानती है कि बसंत के मौसम में कितनी सुंदरता होती है, उसमें आम की जो टहनी है या आम का पेड़ है उस पर बैठकर कोयल का कूकना उसे कितना मधुर लगता है। क्यों वो बसंत के मौसम में ही आकर कूकती है, इसका महत्व तो कोयल जानती, कौआ तो नहीं जानेगा, कौआ तो हर मौसम में काव काव करता है। तो बायसा मतलब कौआ, तो बसंत का गुण कोयल जानती है, कौआ नहीं जान सकता। करी च सिंहस्य बलम न मुस्का, यहाँ पर जो शेर का जो बल है वो शेर पहचानेगा, मूषक चूहा तो नहीं जान सकता कि आखिर क्या कितना बल होता है शेर के अंदर। तो शेर का बल तो जानेगा वही, चूहा उसको नहीं समझ सकता। यहाँ कहने का तात्पर्य है कि समान गुण वाले ही उस गुण को जान सकते हैं, उसके महत्व को जान सकते हैं, उससे विपरीत गुण वाला उसके महत्व को नहीं जान सकता। अन्वय क्या है यहाँ पर? गुणी गुणम वेत्ति, गुण गुणवान, गुणी गुणवान को गुणों को जानता है, निर्गुणम न वेत्ति, निर्गुणी नहीं जानता है। बलि बलम वेत्ति, निर्बलम न वेत्ति। बल जो बलवान होता है वो बल को महत्व समझता है, लेकिन जो निर्बल है वो बल का महत्व नहीं समझता। बसंत से गुणम पिका बायसा ना, और जो बसंत है उसका गुण कोयल समझती है, बायस कौआ नहीं समझ सकता। सिंहस्य बलम करीब मूस कहना, और शेर का बल समझने वाला शेर, और वो भी मूसक चूहा उसका बल नहीं। अब चूहा और शेर कितना अंतर है, तो यहाँ पर करी हाथी के लिए आया है कि ये शेर का बल हाथी समझ सकता है क्योंकि हाथी के अंदर वो बल है। गुणी गुण जानता है, निर्गुणी नहीं जानता। शक्तिशाली बल जानता है, निर्बल बल का महत्व नहीं जानता। बसंत का गुण कोयल जानती है, कौवा नहीं जानता। शेर का बल हाथी जानता है, चूहा नहीं जान सकता, क्योंकि जो जिसके साथ रहता है वो उसका महत्व जानता है, अन्य व्यक्ति उसका महत्व नहीं जान सकते। तो हर किसी का अपना एक महत्व होता है। इसके शब्दार्थ है, वेत्ति मतलब जानता है, बायसह मतलब कौवा, करी मतलब होता है हाथी। ये यहाँ पर वो कठिन शब्द थे जहाँ जिनके अर्थ आपको जानना आवश्यक थे। अगला है निमित्त उद्देश्य ही यह प्रकुप्यति, प्रकुप्यति ध्रुवम सतस्यापगमे प्रसिदति अकारणे द्वेषी मनस्तु यस्य वै कथम जनस्तो परितोष्यसति। अब यहाँ पर देखिए, निमित्त मतलब होता है कारण, उद्देश्य, है ना, उद्देश्य भी वही हमारा कोई लक्ष्य हो गया। तो निमित्त के उद्देश्य से यहाँ मतलब होता है जो प्राकुप्यति मतलब क्रोध करता है। जैसे आपको गुस्सा आ रही है और आपको गुस्सा आने का कारण पता है आपको क्रोध क्यों आ रहा है, ठीक, आप उसके निमित्त को जानते हैं, तो निश्चित ही, ध्रुवम मतलब निश्चित ही, सा मतलब वह, तस्या अपगमे प्रसिद्धति, वह उससे अपगमे दूर हो जाता है, वो अपने दुख का कारण जान जाता है और थोड़ी देर में वो संतुष्ट हो जाता है। प्रसिद्धति मतलब वो संतुष्ट यहाँ पर हो गया कि उसे दुख का कारण मालूम चल गया, दुख मतलब क्रोध का कारण मालूम चल गया, आप क्रोधित हो रहे हो, किसी ने पूछा क्यों गुस्सा आ रहा है, आप थोड़ी देर शांत रहे, फिर आपको क्रोध का कारण पता चल गया कि भैया हमें इस बात पर क्रोध आ रहा था, इन्होंने मुझसे ऐसा किया, मेरा काम नहीं हुआ, और वो जानकर आप थोड़ी थोड़ी देर में, थोड़े टाइम लगेगा और आप शांत हो जाएंगे। किंतु अकारण द्वेषी मनस्तु यस्य वै, जो अकारण बिना किसी कारण के क्या करता है, मन में अपने क्रोध भरे रहता है, कथम जनस्त्वम, जन मतलब लोग, कैसे उसको लोग परितोषयति, परितोषित करना, संतुष्ट करना, कैसे लोग उसे संतुष्ट या प्रसन्न कर सकते हैं। हमें आपके क्रोध करने का कारण नहीं पता, आप जब देखो जब गुस्से ही रहते हैं, आपके मन में गुस्सा भरा रहता है, किस कारण से कब आपको क्रोध आ जाता पता ही नहीं, तो मैं आपको प्रसन्न कर ही नहीं सकती। लेकिन यदि मुझे ये पता है कि आपके क्रोध का कारण क्या है तो हो सकता है कि मैं आपको समझा पाऊं और आपका क्रोध शांत हो जाए। अन्वय क्या है? यह निमित्तम उद्देश्यम प्रकोप्यति, जो निमित्त कारण से ही क्रोध करता है, सतस अपगमे ध्रुवम प्रसिद्धति, वो निश्चित ही अपने क्रोध को शांत कर लेता, प्रसन्न हो जाता, जान जाता है कारण। यस मना, और जिसके मन में अकारण द्वेषी, बिना किसी कारण के क्रोध होता है, तम जना कथम परितोषिष्यति, लोग उसको कैसे प्रसन्न कर सकते हैं, अर्थात नहीं कर सकते हम। तो क्रोध करने के लिए भी आपका कारण सुनिश्चित तो होना चाहिए कि आपको क्या क्रोध हो रहा है, लेकिन आप दिन रात अपने मन में क्रोध भरे रहते हैं तो आपको कोई भी प्रसन्न नहीं कर सकता। कोई किसी कारण को कारण का प्रयोजन कर अधिक क्रोध करता है तो वह उसकी समाप्ति पर प्रसन्न हो जाता है। जैसे इन्होंने कुछ कहा, चलो उन्होंने कहा सॉरी यार जाने दो हटाओ, तो आप खुश हो गए। आपका कारण नहीं हो रहा, गुस्सा आ रही थी, आपका कार्य होगा, आप प्रसन्न हो गए। आपको पता था कि किस कारण से आपको क्रोध आ रहा है। तो कोई जब निमित्त या प्रयोजन जान के क्रोध करता है तो उसको जानने के बाद वो प्रसन्न हो जाता है, संतुष्ट हो जाता है उसकी समाप्ति पर। जिसका मन अकारण द्वेष करता है, अकारण ही गुस्से से भरा रहता है, उसको मनुष्य कैसे संतुष्ट करेगा। तात्पर्य ये निकल के आया कि अकारण भी हमेशा क्रोध नहीं करना चाहिए। क्रोध का कारण आपको भी पता होना चाहिए और जब वो कारण हो जाए तब क्रोध भी शांत कर लेना चाहिए। कहने का तात्पर्य अपने मन को हमेशा अपने मतलब मन के ऊपर क्रोध को मत चढ़ने दो। क्रोध करने का भी एक निश्चित समय होना चाहिए। हमेशा क्रोध में रहोगे तो लोग फिर कहेंगे जाने दो, ये ऐसा ही है। शब्दार्थ देखिए, निमित्त मतलब कारण, प्रकोप्यति अर्थात अधिक क्रोध करता है, ध्रुवम मतलब निश्चित, अपगमे अर्थात समाप्त होने पर, अकारण द्वेषी अर्थात अकारण द्वेष करने वाला, परितोषिष्यति मतलब संतुष्ट करेगा। अगला श्लोक देखते हैं। उदीरितो अर्था पशुनापि गृह्यते याश नागाश वहंती बोधा बोधिता अनुक्तमप्योहति पंडितो जनः परेंगित ज्ञान फला ही बुद्धिया। अब यहाँ पर है उदीरितो, उदीरितो मतलब कहा गया जो अर्थ है, पशु नापी ग्रहता, पशु भी ग्रहण कर लेते हैं। आप पशु, आपके घर में पशु हैं, आपने उन्हें पाल के रखा हुआ, आप कुछ कहते हैं तो उसका अर्थ भी वो ग्रहण कर लेते हैं। हयाश्च नागाश्च मतलब जो हाथी और घोड़े हैं, वहंती बोधिता, वो भी कहे गए बात बात को समझ लेते हैं, उसका भी ज्ञान रख लेते हैं। अनुक्त अप्योहति पंडितो जना, अनुक्त मतलब जो नहीं कहा गया है उसको भी पंडित जन क्या कर लेते हैं, अंदाजा लगा के उसका अनुभव कर लेते कि आप क्या कहना चाह रहे हैं। आप जाते हैं ना पंडितों के पास, कोई गया, अच्छा ये ये हुआ है, हम समझ गए आपकी बातों से।
पारंगत ज्ञान फला ही बुद्धि, और जो ज्ञान में बुद्धिमान है, पारंगत है, वो अपनी बुद्धि से ही पता लगा लेते हैं। तो ये वही है, पशुनापि उदीरता अर्थ, पशु भी उच्चारित अर्थ को ग्रहण कर लेते हैं, या नगाचा बोधितवंती, और जो घोड़े और हाथी हैं वो भी कहे गए बात को जान लेते हैं। पंडित जना अनुक्तम अपि होती, पंडित लोगों की कही हुई बात के बिना बिना कही हुई बात का भी अंदाजा लगा लेते। और बुद्धिया पारंगत ज्ञान फला, और जो बुद्धिमान होते हैं वो तो ज्ञान में पारंगत होते ही हैं, वो अपने ज्ञान से ही सब कुछ अंदाजा, ज्ञान रूपी फल मतलब उन पता कर लेते हैं। वो पशु के द्वारा भी कहा गया वाक्य ग्रहण किया जाता है। घोड़े और हाथी भी बताए गए को समझ लेते हैं कि कहाँ जाना है, कैसे जाना है। घोड़े को आप जैसा इशारा कर दें, आप उनको लगाम को लेकर वो उस दिशा में चल पड़ता है, वो भी समझता है। ज्ञानी जन ना कहे हुए का भी अंदाजा लगा लेते हैं, और बुद्धिमान दूसरों के संकेत जन्य ज्ञान रूपी से फल रूपी आ, मतलब फल वाले होते हैं, वो संकेत समझ लेते हैं और आपको उसका परिणाम बता देंगे। तो कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है इस श्लोक का कि दुनिया में चाहे पशु हो, ज्ञानी हो, जानवर कोई भी हो, वो अपने अपने हिसाब से अपनी अपनी बात जो उन तक जाकर ठीक बैठती है उसका अंदाजा वो लगा लेते हैं। इससे संबंधित शब्दार्थ देख लीजिए। उदीरति मतलब कहा गया, ग्रहते मतलब प्राप्त किया जाता है, या मतलब घोड़े, नागा मतलब हाथी, अनुक्तमन मतलब कहा हुआ, उहति मतलब निर्धारित करता है, इंगित ज्ञान फला, यहाँ पर है इंगित मतलब जो संकेत, संकेत जन्य ज्ञान रूपी फल वाले। समझ में आया ये आपको श्लोक? अब यहाँ पर आपका जो पार्ट वन है, पार्ट वन में हमने जितने भी चार के लगभग जो श्लोक लिए हैं, यहाँ आपने उसका अन्वय देखा, शब्दों के अर्थ जाने, ये आपके शब्दार्थ, अन्वय, श्लोक का अर्थ ही आपने यहाँ पर समझ लिया। अभी एक पार्ट में हमें आपको इतना ही समझाना था जिससे आप कम से कम इन चार की तैयारी बहुत अच्छे से कर पाएं। इसके अंदर क्या कहा गया है ये आप समझ लें, और अगले वीडियो के लिए आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा लंबा, क्योंकि अगला वीडियो इसका हाफ है, तो वो तो हम ज़्यादा गैप कर नहीं सकते क्योंकि आपको अपने लगातार उनको पढ़ते रहना है। लेकिन एक साथ इतना बड़ा पढ़ने से अच्छा हम उसे कम कम पढ़ लें। तो आपको अन्वय पर फोकस करना है। अन्वय को आप खुद ही कभी कभी रिक्त स्थान में करके देख लीजिएगा। फिर तो जब मैं आपके टेस्ट या फिर जब मैं आपको सीधा सीधा बताया करूंगी कि इसको इसको कैसे समझेंगे तो मैं लेकर ही आऊँगी। लेकिन जब आप अपनी तैयारी कर रहे हैं तो आप अन्वय पर फोकस कीजिए। मैंने आपको बता दिया है कि पेपर में अन्वय पूछा जाता है। तो अगले वीडियो में हम लेकर आएंगे आपको आगे का पार्ट, तो आप बने रहिएगा हमारे साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.